आलू के पराठे, अंडा भुर्जी, चिकन, मछली या पेस्ट्रीज, इन सभी को देखकर आपके मुँह में पानी आ गया होगा। लेकिन क्या कभी आपने यह सोचा है कि यह सारे भोजन के पदार्थ आखिर आते कहाँ से हैं? चलिए आज हम जानेंगे कि जो भोजन हम खाते हैं वह आखिर कहाँ से आता है। तो हम सीखेंगे कि खाद्य सामग्री का स्रोत क्या होता है, भोजन के रूप में हम पौधे के किन भागों को खा सकते हैं, शहद किस प्रकार बनता है और अलग-अलग प्रकार के जीव जंतु क्या खाते हैं। पेड़ हमें फल, सब्जियाँ और अनाज देते हैं। आपने गेहूँ या चावल के खेत तो देखे ही होंगे। उसी प्रकार सब्जियाँ जैसे कि टमाटर, आलू, प्याज या फिर फल जैसे कि तरबूज की भी खेती होती है और केले जैसे फल भी हमें पेड़ से ही मिलते हैं। दूध हमें गाय या बकरी जैसे जानवरों से मिलता है। अंडे हमें मुर्गियों से मिलते हैं और मुर्गी, मछली आदि को पकाकर खाया भी जा सकता है। क्या आपने कभी सोचा है कि जो रोटी आप खाते हैं वो जिस गेहूँ से बनी है वो गेहूँ कहाँ से आता है, या फिर यह इडली जिस चावल से बनती है वो चावल कहाँ से आते हैं, या फिर यह अलग-अलग प्रकार की दाल जो आप खाते हैं यह आखिर आती कहाँ से है। इन सभी की खेती की जाती है। इस खेती को करने के लिए अलग-अलग प्रकार की मशीनें जैसे कि ट्रैक्टर का इस्तेमाल किया जाता है। आपने अपने गाँव के आसपास कई बड़े-बड़े खेत तो देखे ही होंगे। मित्रों, क्या आपको पता है कि खाना बनाने के लिए कितने प्रकार की अलग-अलग सामग्री की ज़रूरत होती है? जिस प्रकार सब्ज़ी बनाने के लिए कई प्रकार की कच्ची सब्जियाँ, नमक, मसाला, तेल आदि की आवश्यकता होती है। उसी प्रकार चलिए पता करते हैं कि इडली कैसे बनती है। इडली को बनाने के लिए हमें कच्ची सामग्री में उड़द की दाल और चावल की ज़रूरत पड़ती है। उसी प्रकार खीर बनाने के लिए हमें दूध, चीनी और चावल की ज़रूरत पड़ती है।
पौधे हमारे भोजन का एक मुख्य स्रोत है। हम पौधे के कौन से भाग का उपयोग खाद्य पदार्थों के रूप में करते हैं? चलिए जानते हैं। हम पत्तियों वाली अनेक सब्जियाँ खाते हैं। कुछ पौधों के फलों को भोजन के रूप में भी खाया जा सकता है और कभी-कभी हम जड़ या तना को भी भोजन के रूप में खाते हैं। कुछ पौधों के दो या दो से अधिक भाग खाने के योग्य होते हैं। उदाहरण के तौर पे सरसों के बीज से हम, हमें तेल प्राप्त होता है एवं इसकी पत्तियों का उपयोग साग बनाने के लिए किया जा सकता है। उसी प्रकार केले के पौधे का जो फल होता है, उसे हम खाते हैं और उसके पत्तों की भी सब्ज़ी बनाई जा सकती है। क्या आप जानते हैं कि शहद कहाँ से आता है? क्या आपने एक मधुमक्खी का छत्ता देखा है, जहाँ बहुत सी मधुमक्खियाँ भिनभिनाया करती हैं? मधुमक्खियाँ फूलों से मीठे रस को एकत्रित करती हैं और इसे अपने छत्ते में भंडारित करती हैं। फूल और उनका मीठा रस वर्ष के केवल कुछ ही समय में उपलब्ध होता है, इसीलिए मधुमक्खियाँ इस मीठे रस का भंडारण कर लेती हैं ताकि पूरे वर्ष इसका उपयोग किया जा सके। हम ऐसे छत्तों में मधुमक्खियों द्वारा भंडारित भोजन का शहद के रूप में उपयोग करते हैं। चलिए अब ये जानते हैं कि अलग-अलग प्रकार के जंतु क्या खाते हैं। वह जीव जो केवल पौधे खाते हैं, उन्हें हम शाकाहारी जीव कहते हैं। इसका उदाहरण है गाय, भैंस आदि। इसके विपरीत वह जीव जो दूसरे जानवरों को खाते हैं, उन्हें हम मांसाहारी कहते हैं। इसका उदाहरण है शेर, बाघ, चीता आदि। और वह जीव जो दोनों पौधों और जंतु को खाते हैं, उन्हें हम सर्वाहारी कहते हैं। इसका उदाहरण हो सकता है चील। तो हमने जाना कि भोजन हमारे लिए कितना ज़्यादा महत्वपूर्ण है, लेकिन आज भी हमारे विश्व में ऐसे कई लोग हैं जिन्हें पर्याप्त भोजन नहीं मिल पाता। इसीलिए हमें भोजन की बर्बादी नहीं करनी चाहिए ताकि सभी लोगों को पर्याप्त भोजन मिल पाए।
तो हमने सीखा कि भोजन की कौन सी सामग्री हमें कहाँ से मिलती है। फल सब्ज़ी हमें वृक्ष से मिलते हैं, दूध गाय से और अंडे हमें मुर्गी से मिलते हैं। अलग अलग वृक्षों के अलग अलग भाग खाने में प्रयोग होते हैं। कुछ वृक्षों के पत्ते तो कुछ की जड़ें खाई जाती हैं। जंतुओं को तीन वर्गों में बांटा जा सकता है, शाकाहारी, मांसाहारी और सर्वाहारी। धन्यवाद।